Find the greatest number that will divide 130, 150 and 200 leaving remainders 2, 6 and 8 respectively. मतलब 130, 150 and 200 इन तीन वैल्यू को कौन सी वो ग्रेटेस्ट वैल्यू है जिससे अगर हम डिवाइड करेंगे 130 में रिमाइंडर क्या रहेगा, 2 रहेगा, 150 में रिमाइंडर रहेगा 6 एंड 200 में रिमाइंडर रहेगा 8। तो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम ऐसे करेंगे, जस्ट हमें क्या करना है, 130 से 2 सब्सट्रैक्ट कर देना है, वैल्यू कितना आएगा 128। नेक्स्ट 150 से हमें 6 को सब्सट्रैक्ट कर देना है, 144 होगा। 200 से हमें 8 को, मतलब जो रिमाइंडर रहेगा उसी वैल्यू को, मतलब क्वेश्चन के अगेंस्ट जो रिमाइंडर के बारे में कहा गया है उसको हमें सब्सट्रैक्ट कर देना है, तो इसमें रहेगा 192। नेक्स्ट हमें क्या करना है, इसका हमें फैक्टर्स निकालना है। सेम इधर भी हमें सभी वैल्यू का फैक्टर्स निकालना है। जब हम सभी का फैक्टर्स निकालेंगे उसके बाद हम एचसीएफ निकाल लेंगे, तब हमें इस क्वेश्चन का जो आंसर हमें चाहिए वो आंसर मिल जाएगा, मतलब वो ग्रेटेस्ट वैल्यू मिल जाएगा, जिससे अगर हम 130 को डिवाइड करेंगे तो 2 रिमाइंडर रहेगा, 150 को डिवाइड करेंगे तो 6 रिमाइंडर रहेगा एंड 200 को जब हम डिवाइड करेंगे तो 8 हमें रिमाइंडर मिलेगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन को सॉल्यूशन करने का कॉन्सेप्ट यही है। अभी हम क्वेश्चन को सॉल्यूशन करेंगे, इसको जस्ट मैंने समझने के लिए लिख दिया है। Question number 9 solution. According to question हम क्या करेंगे, 130 माइनस 2 कर देना है, ये रिमाइंडर वैल्यू है तो 128 आएगा। नेक्स्ट हम करेंगे 150 माइनस 6, वैल्यू आएगा 144। नेक्स्ट हम 200 माइनस 8 करेंगे, वैल्यू आएगा 192। फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, इसका हमें फैक्टर्स निकालना पड़ेगा। फैक्टर्स हम बाहर ऐसे निकाल सकते हैं, 1 2 8, 2 से जब डिवाइड करेंगे 6 होगा, 4 होगा। अगेन अगर हम 2 से डिवाइड करेंगे 3 2 होगा। अगेन 2 से अगर हम डिवाइड करेंगे 1 6, नेक्स्ट 2 से डिवाइड करना है 8 आएगा। नेक्स्ट हम 2 से डिवाइड करेंगे 4 होगा, फिर से हम 2 से डिवाइड कर देंगे 2 होगा एंड लास्टली 2 से डिवाइड कर देंगे 1 हो जाएगा। मतलब 2 को हमें कितनी टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, 1 2 3 4 5 6 7, 7 टाइम्स जब हम मल्टीप्लाई कर देंगे तब हमें वैल्यू मिलेगा 128। 128 इक्वल टू हमें ये जो फैक्टर्स है फैक्टर्स को लिख लेना है 2 2, ऐसे हम 7 टाइम्स लिख देंगे।
नेक्स्ट हम 144 का फैक्टर्स निकालेंगे, 144। तो सेम मेथड यूज़ करके हम इसका फैक्टर्स निकाल सकते हैं। 144 2 से डिवाइड करेंगे, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर से ही हमें पहले डिवाइड करना होगा। अगर 2 से डिवाइड नहीं होगा तो हम 3 से डिवाइड करेंगे, 3 से डिवाइड नहीं होगा तो हम 5 से डिवाइड करेंगे। ऐसे हम ग्रेटर नंबर से डिवाइड करके जाएंगे। तो 2 से डिवाइड करेंगे 14 को 7 होगा, 2 2 ज़ा 4 हो जाएगा। नेक्स्ट 2 से डिवाइड कर सकते हैं, 2 3 ज़ा 6 हो जाएगा, 1 2 की आगे आएगा तो होगा कितना 12, 2 6 ज़ा कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा। 2 इंटू एट्टीन करेंगे तो 36 हो जाएगा, 2 इंटू नाइन करेंगे तो हो जाएगा 18। अभी हम 2 से डिवाइड नहीं कर पाएंगे 9 को, इसलिए हम 3 से डिवाइड करेंगे। 3 थ्री ज़ा नाइन, फिर से हमें 3 से डिवाइड करना होगा, इधर हो जाएगा 1। 1 2 3 4, 4 टाइम्स 2 लिखना है हमें, 1 2 3 4। नेक्स्ट 3 को हमें 2 टाइम्स लिखना है, 3 इंटू थ्री। नेक्स्ट हमें 192 का फैक्टर्स निकालना पड़ेगा। 192 का फैक्टर्स अगर हम इस मेथड से निकालेंगे तो हमें 192 की अगेंस्ट फैक्टर मिलेगा 2 मिलेगा हमें 6 टाइम, ऐसे हमें 6 टाइम 2 को लिखना है। उसके बाद हमें 3 मिलेगा 1 टाइम्स। अभी हमने तीनों नंबर के अगेंस्ट फैक्टर्स निकाल लिया है। नेक्स्ट हम इसका एचसीएफ निकालेंगे। एचसीएफ हम क्यों निकालेंगे, क्योंकि क्वेश्चन में हमें ग्रेटेस्ट नंबर फाइंड करने के लिए दिया है। जब भी हमें greatest number, highest number, maximum number ऐसे क्वेश्चन में निकालने के लिए देंगे तब हम उसका एचसीएफ निकालेंगे, क्योंकि एचसीएफ ही होगा उस क्वेश्चन का आंसर। तो उसका एचसीएफ हम अभी फाइंड करेंगे। देयरफॉर एचसीएफ इक्वल टू, ये तो सभी में है तो उसको हम ले पाएंगे 2 इंटू, ये भी 2 सभी में है उसको भी हम ले पाएंगे। नेक्स्ट इसको लेना है हमें एंड इसको लेना है हमें, 2 इंटू टू, ये होगा एचसीएफ। 3 इसमें है, इसमें है, लेकिन इसमें नहीं है, इसलिए हम 3 को नहीं ले पाएंगे। इन द सेम वे 2 इसमें है, इसमें है, लेकिन इसमें 2 नहीं है, इसीलिए हम इस 2 को नहीं ले पाएंगे। तो एच सी एफ इक्वल टू हमें ये वैल्यू मिल गया है, इसको हमें मल्टीप्लाई कर देना है। 2 टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो 16 होगा वो ग्रेटेस्ट नंबर जो क्वेश्चन में हमें फाइंड करने के लिए दिया है। तो इधर हम लिख सकते हैं therefore the greatest number is equal to 16। Question में जो हमें ग्रेटेस्ट नंबर फाइंड करने के लिए दिया था वो नंबर कितना होगा, 16 होगा। 16 से अगर हम 130 को डिवाइड करेंगे तो 2 रिमाइंडर रहेगा, 150 को डिवाइड करेंगे तो 6 रिमाइंडर रहेगा एंड 200 को जब हम डिवाइड करेंगे तब हमें 8 रिमाइंडर मिलेगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन को हमें ऐसे सॉल्व करना होगा।